एक और बड़ी खबर आपको बता दे चुतिस गड़ हुआ कोरोना मुक्त कोरोना के आने से दो साल नौ मेहने बाद पहली बाद चुतिस गड़ कोरोना मुक्त हुआ है चुतिस गड़ में कोरोना के मरीजों की संख्या शुन्य प्रदेश में नहीं है कोरोना का एक भी एक्टिव केस कोरोना के दो साल नौ मेहने बाद पहली बार चुतिजगर की ये स्थिती है जब कोरोना मुख्त हुआ है चुतिजगर बता दे पिछले 24 घंटे में 1281 टेस्ट में एक भी मरीज सामने नहीं आए अस्पताल और होवाइस सुलिशन के सभी मरीज भी डिस्चार्ज हो चुके है इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं प्रदेश में एक भी कोरोना के केसिस कोरोना के एक भी मरीज एक्टिव नहीं है और इस पर जादा जानकारी के नहीं साथ बने हुए है मोहन, मोहन क्या कुछ जानकारी है देखे च्छी बात है कि कोरोना के केसिस यहां जीरो हो गए हैं मार्च 2019 में जब पहली बार केस आया था तो लोग काफी डरे हुए थी और उसके बाद से लगातार केसिस सामने आते रहें च्छी गड़ में लेकिन यह पहली बार है जब करोना के एक भी केसिस सामने नहीं आए हैं इससे पता चलता है कि एक तरीके से यह भारत में और च्छी गड़ में तो नियंद्रित हो गया है हलाकि फिर से चीन में केसिस बढ़ने की ख़वर के बाद जो है एलेट मोड में केंदर सरकार आ गई है सारे स्वासमंत्रियों को पत्र लिखा गया है लेकिन च्छी बाती है कि एक भी केसिस अब नहीं है जिससे की नॉर्मल लाइर की और जो च्छी गड़ बढ़ा है उसमें और एक कदम जुड़ गया है केसिस नहीं होने की वज़ा से सारी पवंदियां पहले ही हट गई थी अब एक भी केसिस नहीं है तो एक रहात की बात है च्छी गड़ के लोगों के लिए लेकिन अभी भी चीन में केसिस बढ़ना और अंतराश्टी स्थर पर इसको लेकर खिंता जताना ये बताता है कि अभी भी सतर्क रहने की जरुद बनी हुई है बिल्कुल इसको लेकर कल ही एक महत्पून बैठक बुलाई गई है और सारे लोगों को पत्रस के माध्यम से एक चेतावनी जारी कर दी गई है कि अपने अपने प्रदेशों में इस बात को लेकर एलेट रहें जो जांच की पक्रिया है उसके लिए पहले से तयार रहें और कहीं ऐसे केसिस आते हैं तो उसे गंभीरता से लिए जाये ताकि और कभी करोना का केसिस पहले की तरह ना बढ़े तो उन सब बातों को ध्यान रखने के निर्देश जरूर के इंदर सरकार ने दिये हैं जुर्णने के लिए शुक्रया मोहन तो प्रदेश के लिए एक अच्छी खबर है कि छुतिस गड़ में भी कोरोना के एक्टिव केसिस नहीं है प्रदेश में एक भी कोरोना के एक्टिव मरीज नहीं है